Hello everyone, you are welcome to best notes tutorial. और आज हम बात करेंगे परमार वंश के बारे में। Uttarakhand के इतिहास में हम आगे बढ़ रहे हैं और इसके बाद हम जियोग्राफी करने वाले हैं। तो इतिहास के अभी आ, एक या दो लेसन और आएंगे और उसके बाद हम एमसीक्यूज़ इसके करते हुए चलेंगे और साथ ही साथ हम Uttarakhand का Uttarakhand की जो जियोग्राफी है उसके बारे में बात करेंगे। तो जब आप लोग प्रैक्टिस कर रहे होंगे तो कुछ चीज़ें आप लोगों को यहाँ पर दिखाई दे रही हैं जो हाईलाइटेड हैं। तो एक बार जैसा कि मैंने आप लोगों को कहा है कि किसी भी नए टॉपिक को उठाने से पहले उसकी जो साथ की जो वोकेबलरी है उन चीज़ों को आप लोग पढ़ लीजिए। एक बार इसकी स्पीड रीडिंग रोज़ कीजिए और जब चार पांच बार आप रीडिंग कर लेंगे उसके बाद चीज़ें आप लोगों को आसानी से याद होने लगेंगी, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं तो टाइम लगेगा। नौवीं शताब्दी तक गढ़वाल में बाईस ठकुरी राजाओं का राज्य था, लगभग बावन गढ़ थे, इसीलिए आप लोगों ने वो गाना भी सुना होगा, बावन गढ़ों को देश, न, तो नरेंद्र जी, नरेंद्र सिंह नेगी जी का। तो उसमें बावन जो गढ़ थे वो क्या थे, छोटे-छोटे किले हुआ करते थे। तो बावन ठकुरी राजा बोला जाता था उनको। उनके जो बावन गढ़ थे उनकी वजह से बावन गढ़ों का ये अपना पूरा Uttarakhand था। उसमें जो सबसे शक्तिशाली राज्य था वो था आपका चांदपुर गढ़। उसमें एक राजा थे भानु भानु प्रताप, ठीक है, उनके जो रा-, तो अट्ठारह सौ सतासी में क्या हुआ, उन्होंने धार जो गुजरात में है का शासक जो कनकपाल यहाँ पर आए थे, तो भानुपत्री ने वो इधर आए थे तो उन्होंने कनकपाल को क्या कर लिया, अपनी पुत्री का विवाह कर लिया और चांदपुर गढ़ क्या कर दिया, दहेज में दे दिया। तो ये कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो भानु प्रताप है उन्होंने अपनी पुत्री का विवाह किससे किया था। साथ ही साथ ये भी पूछा जा सकता है कि कनकपाल ने किसकी पुत्री के साथ में विवाह किया था, ठीक है, तो भानु प्रताप की, और कब किया था, तो एट एट सेवन में। अब आगे चलते हैं, ए, ट्रिपल एट ईस्वी में अठारह सौ आठ सौ अट्ठासी में कनकपाल द्वारा परमार वंश की स्थापना की गई। तो परमार वंश की स्थापना कब हुई थी, अट्ठा, आठ सौ अट्ठासी ईस्वी में, और इसकी जो राजधानी थी वो थी चांदपुर गढ़। लखनदेव ये अट्ठाईसवां राजा था। अब क्योंकि इनके बीच में बहुत सारे राजा हुए हैं तो हम उन्हीं को लेंगे जो थोड़ा प्रचलित थे या जिनके बारे में जानकारी है या जिन्होंने कुछ ऐसे काम किए हैं। प्रथम पवार शासक जिसकी ताम्र मुद्राएं प्राप्त हैं, तो अगर हम बात करें कि पवार शासक या परमार शासक हो, राइट, तो उनकी जो ताम्र मुद्राएं प्राप्त हुई हैं वो लखनदेव की ही हुई हैं। यह अट्ठाईसवां राजा था। स्वमुद्रा प्रचलित करने वाला वह पहला स्वतंत्र राजा था और उन्होंने खुद की एक मुद्रा प्रचलित की थी। उसके बाद आते हैं जगतपाल, ये थे चौंतीसवें राजा। आपको अट्ठाईसवां चौंतीसवां याद नहीं रखना है, अगर याद हो जाता है तो बहुत अच्छा, लेकिन आपको नाम याद रखने हैं। तो लखनपाल हो गए, जगतपाल हो गए। पहला पवार शासक थे, इन्होंने क्या किया था, रघुनाथ मंदिर देवप्रयाग से इसका इनका ताम्रपत्र मिला था। तो रघुनाथ मंदिर देवप्रयाग से किसका ताम्रपत्र मिला था, वो थे आपके जगतपाल।
इस ताम्रपत्र में जगतपाल को रजवार कहा गया है। तो ये पूछा जाता है कि रजवार किस आ, किस ताम्रपत्र में है, तो वो रघुनाथ मंदिर देव देवप्रयाग में। तो कई तरीके से क्वेश्चन बनते हैं। आप लोगों को क्या करना है कि जैसे आपने ये राउंड कर दिया, सीधे इसे राउंड कर दिया, या आप इस पर ऑलरेडी ये आपका मार्क्ड है तो आपको बस इन्हीं को देखना है और फटाफट इसके बाद जैसे ये हम एक बार क्लास हो जाए उसके बाद आप लोगों को ये पीडीएफ डाउनलोड कीजिए लिंक से, और फिर उसके बाद फटाफट इनको क्या कर दीजिए, राउंड कर दीजिए, और फिर देखिए कि आपको कितनी चीज़ें याद होती जा रही है। तो अगला देखते हैं, इसमें क्या कहा गया है, उसको जगतपाल को रजवार कहा गया है। गढ़ नरेश अजयपाल, अजयपाल जो थे वो 1490 में थे और सैंतीसवें राजा थे फोर्टीन नाइन्टी में। सर्वप्रथम गढ़वाल के बावन गढ़ों को इन्होंने जीत लिया था और एकीकरण किया था। पूरे गढ़वाल का जो एकीकरण किया था वो किसने किया था, वो आया था आपका अजयपाल। और इसके बाद है पंद्रह सौ बारह में अपनी राजधानी देवलगढ़ स्थापित की थी इन्होंने चांदपुर गढ़ से। अब इसमें एक फ़नी चीज़ आप लोगों को बताऊं कि जैसे, क्योंकि आपको लोगों को याद रहेगा कि जब हम देवलगढ़ देखने के लिए गए थे तो मैंने सोचा कि ठीक है, जो अजयपाल होगा उन काफ़ी बड़ा उनका गढ़ होगा, कुछ अच्छा मतलब लोकेशन होगी बहुत अच्छी देखने को, लेकिन कुछ इतना ज़्यादा देखने को नहीं मिला। और एक छोटा सा जैसे हमारे गांव में यूजुअली जिसको तिबारी बोला जाता है, ठीक है, इसे भी आप लोग याद रख लीजिए। तिबारी क्या होता है, एक घर होता है, राइट। एक वीडियो भी बनाया था मैंने, अपलोड नहीं कर पाया क्योंकि गढ़वाल के उसमें, लेकिन जो तिबारी होता है उसमें यूजुअली क्या होता है, एक बड़ा सा लंबा सा क्या होता है, बरामदा टाइप होता है और उस पर लकड़ी का जो डिज़ाइन होते हैं बहुत अच्छे होते हैं, देखिए काश्तकारी, तो इस तरह से इसको तिवारी बोला जाता है। तो बस एक छोटी सी तिवारी है, वो सारी चीज़ें वहाँ पर हैं। और हो सकता है कि वहाँ पे पहले बहुत बड़ा किला रहा हो, लेकिन अब नहीं है। फिर भी यह है कि देवलगढ़ जाना जाना अगर आप लोग चाहते हैं तो आप लोगों को ये सारी चीज़ें जितनी हैं वो आसानी से याद हो जाएंगी, क्योंकि वहाँ पर आप लोगों को सारी चीज़ें पढ़ने को मिलती हैं। तो चलते हैं आप लोगों का यहाँ पर हम 1512 की बात आती है, फिर 1517 ये जो है अजय पाल से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इसलिए इन सारी चीज़ों को आप लोग सीक्वेंस ही याद रख लीजिए। सबसे पहले बावन गढ़ों का हो गया, फिर देवलगढ़ उन्होंने स्थापित की थी राजधानी 1512 में। 1517 में वो श्रीनगर आ गए थे, ठीक है, देवलगढ़ से कहाँ आ गए, श्रीनगर आ गए थे। और यहाँ से देखिए सबसे पहले उन्होंने चांदपुर गढ़ थी, ठीक है, चांदपुर से आ गए वो देवलगढ़, और देवलगढ़ से आ गए वो श्रीनगर, ये आपको ध्यान रखना है। और जो चौदह सौ इक्यानवे में है चंद शासक कीर्तिचंद से अजयपाल का युद्ध हुआ था, और इस युद्ध में अजयपाल क्या हो गए थे, पराजित हो गए थे। चौदह सौ पचानवे में अजयपाल ने कीर्तिचंद को पराजित किया, फिर से उन्होंने क्या कर दिया, कीर्तिचंद को पराजित कर दिया और कुमाऊं गढ़वाल के बीच देवघाट सीमा निर्धारित की। तो देवघाट ये एक जगह है जहां पे कि उन्होंने क्या कर दी, सीमा निर्धारित करती थी। इनको क्या किया जाता था, इनको सम्राट अशोक भी बोला जाता है। क्यों कहा जाता है, एक था उपरुगढ़, तो उपगढ़ में उनका जो युद्ध हुआ था उसके बाद उन्होंने गोरखानाथ, जैसे कि हमें पता है कि कलिंग विजय के बाद अशोक ने क्या कर दिया था, बौद्ध धर्म।
का अनुयायी बन गया था। तो इसी तरह से जो आपके कौन है, अजय पाल हैं, उन्होंने भी क्या कर लिया था, गोरखनाथ पंथ ले लिया था, उसका अनुयायी बन गए थे। तो सम्राट अशोक से इसलिए उनकी तुलना की जाती है। तो अजय पाल से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, उसके ऊपर आपका ये जो है यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस इससे पूछे जाते हैं कि कनकपाल वाले रीजन से, ऑलराइट, इस जगह से। तो बाकी चीज़ें आप लोग याद करते हुए चलिए। तो मैंने अब बता दिया है कि इसके बाद आप डाउनलोड करेंगे इसे और थोड़ा प्रैक्टिस करेंगे इन चीज़ों को। अजय पाल ने एक मापन प्रणाली भी इंट्रोड्यूस की थी, उन्होंने बताया शुरू की थी उसे, तो उसे ध्यूली पाथा, वैसे धर्म पाथा और ध्यूली पाथा। वैसे पाथा क्या होता है, हो सकता है कि किसी टाइम Uttarakhand के एग्जाम है तो पूछे जा सकते हैं, इसलिए मैंने आप लोगों को बताया। पाथा एक बर्तन टाइप होता है, लगभग टू के जी उसके अंदर अनाज आता है, लकड़ी का होता है, ठीक है। तो टू के जी उसका क्या होता है, अनाज होता है उसमें। तो इस तरह से तो पाथा वर्ड यूज़ होता है उसके लिए। लेकिन आप लोगों को ध्यान रखना है क्योंकि उसी से पाथे से ही क्या किया जाता पुराने ज़माने में, जैसे आप लोग शेर बोलेंगे, ठीक है, तो उस तरह से कुछ वर्ड्स यूज़ होते थे। तो पाथा जो है वही मापन की प्रणाली था गढ़वाल में कि हम बोलेंगे कि कितने पाथा है, ठीक है, कितना पाथा अनाज दोगे। तो उन्होंने दो मापन प्रणाली जो थी वो ध्यूली पाथा और धर्म पाथा शुरू की थी। हो सकता है कि यहीं से ये सारी चीज़ें चली हों। देवलगढ़ में राज राजेश्वरी पीठ की स्थापना की गई है। जो राज राजेश्वरी पीठ है, यहाँ पर अगर आप अंदर जाएंगे तो उनका जो माता का है मंदिर अभी भी वहाँ पर बहुत अच्छे से व्यवस्थित बना हुआ है। उसके बाद है श्रीनगर में उन्होंने कालिका मठ की भी स्थापना की थी। अजय पाल के अन्य नाम, अगर अजय पाल के अन्य नाम की बात आती है तो उन्हें युधिष्ठिर भी कहा जाता है, आदि पुरुष भी कहा जाता है, आदिनाथ भी कहा जाता है और महात्मा भी कहा जाता है। महात्मा गोरखनाथ पंथ को लेने के बाद ही उनको कहा गया होगा प्रोबेबली। सो सहजपाल, उसके बाद आते हैं कौन, अजय पाल के बाद सहजपाल। पांच अभिलेख देवप्रयाग रघुनाथ मंदिर से प्राप्त हुए हैं। तो ये जो देवप्रयाग का रघुनाथ मंदिर है, यहाँ से पांच अभिलेख सहजपाल के ना, नाम के मिलते हैं। इसके शासनकाल में अकबर ने गंगा स्रोत की खोज के हेतु एक अन्वेषक दल भी भेजा था। तो पूछा जा सकता है कि जो अकबर थे उन्होंने गंगा की स्रोत को ढूंढने के लिए एक अन्वेषक दल किसके काल में भेजा था, तो वो थे आपके सहजपाल। ये कुशल राजनीतिज्ञ थे और कुशल प्रशासक भी थे। बलभद्र पाल, बलभद्र पाल ने ही सर्वप्रथम शाह की उपाधि, तो बलभद्र पाल से के बाद ही क्या हुए थे, शाह बनने शुरू हो गए थे। परमार शासकों को लोधी वंश के शासक बहलोल लोधी ने शाह की उपाधि से नवाजा था। तो ये पूछा भी जाता है कि किस शासक ने, किस लोधी वंश के शासक ने जो गढ़वाल के शासक थे उनको शाह की उपाधि दी थी। तो वो कौन थे आपके? बहलोल लोदी था। बलभद्र पाल ने अपने नाम के आगे शाह की उपाधि जोड़ा और तभी से यह परंपरा के रूप में हो गया। तो आगे चल के बलभद्र और रुद्रचंद के बीच पंद्रह सौ इक्यानवे बधानगढ़ ग्वालदम का युद्ध हुआ था, जिसमें रुद्रचंद की पराजय हुई थी। तो ग्वालदम आप लोगों का ये थराली से उधर जाकर बहुत अच्छी जगह है। तो बलभद्र और रुद्रचंद, तो क्या है कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि अगर हम वहाँ गए हुए हैं, जैसे गो ग्वालदम हो गया, थराली हो गया या गोपेश्वर हो गया, चमोली हो गया, इन चीज़ों में इन पूरे इलाके में मैंने वर्क किया है ऑलराइट डिफरेंट स्कूल्स में, तो ये चीज़ें मुझे आसानी से याद हो गई। लेकिन अब अगर हम वर्ल्ड के मैप की बात करें तो हमें वो चीज़ें याद नहीं होंगी। तो हमें क्या करना है, जो मैंने आपको ट्रिक बताई थी, जैसे आप उत्तराखंड का मैप आपने बना लिया, ऑलराइट, मैंने आपको ट्रिक बताई थी उत्तराखंड का मैप बनाने का, तो आपने जैसे बना दिया तो आप क्या कीजिए, पौड़ी से शुरू कीजिए और एक रोज़ थोड़ा-थोड़ा टहलने जाइए, मीन्स मैप में ही टहल टहलते रहिए। पाँच मिनट दस मिनट, जैसे हमारा स्टडी होता है तो स्टडी में हम थोड़ा सा बोर हो जाते हैं कभी-कभी पढ़ते पढ़ते, जैसे आपने टू आवर की स्टडी कर ली, तो टू आवर की स्टडी के बाद आप क्या कीजिए कि उत्तराखंड के क्या कीजिए, मैप को ओपन कर लीजिए और मैप को डाउनलोड भी कर सकते हैं आप गूगल से। तो उसमें क्या कीजिए, एक तरफ से एंटर होइए कि आज इधर से एंटर होइए, आज इधर से एंटर होइए, कभी पौड़ी से इधर को जाइए, कभी पिथौरागढ़ से। तो आप अगर 10 से 20 मिनट भी ये रोज़ का करेंगे तो आपको बहुत अच्छा नॉलेज हो जाएगा। उत्तराखंड की जियोग्राफी है, चाहे वर्ल्ड की है, चाहे इंडिया की जियोग्राफी है, इस तरह से आप लोग इसे कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो बधानगढ़ ग्वालदम में युद्ध हुआ था वो किसके बीच में हुआ था? बलभद्र और रुद्रचंद के बीच में। और इसमें किसकी हार हुई थी? रुद्रचंद की। कब हुआ था? फिफ्टीन नाइन्टी वन। बलभद्र शाह को भीमसेन या बहादुर शाह के नाम से भी जाना जाता है। दिल्ली सल्तनत में राजदूत भेजने की परंपरा इसी के शासनकाल में शुरू हुई थी। तो जो बलभद्र पाल थे, बलभद्र शाह बने, तो दिल्ली सल्तनत में क्या किया जाता था, वो अपना राजदूत भेजा करते थे। उसके बाद आते हैं मान शाह। श्रीनगर में मानपुर की इन्होंने स्थापना की थी और मान शाह पर सात बार लक्ष्मीचंद ने आक्रमण किया था। कितनी बार? सात बार लक्ष्मीचंद ने आक्रमण किया था मान शाह पर और पराजित रहा। जीतू बगड़वाल के भोट क्षेत्र का सेनापति बनाया। तो उन्होंने क्या किया था कि जीतू बगड़वाल जो इनकी गाने भी होते हैं और कहानियाँ भी गढ़वाल में बताई जाती हैं, तो उन्होंने भोट क्षेत्र का सेनापति उसको बना दिया था। मान शाह का दरबारी कवि भरत था। भरत, तो पूछा जा सकता है कि कवि भरत किसके दरबार में थे, तो वो थे आपके मान शाह, जिसे जहांगीर ने ज्योतिक राय की उपाधि दी थी। भरत कवि ने मानोदय काव्य की रचना की थी। मानोदय काव्य भरत, और जो भरत थे ना वो मान शाह के दरबारी कवि थे।
इसके बाद आता है मानशाह के शासनकाल में यूरोपीय यात्री विलियम फिंच ने भारत की यात्रा की थी। विलियम फिंच, तो आपको दिख रहा होगा कि काफ़ी सारे क्वेश्चंस यहाँ से बन सकते हैं, तो आपको बस यही करना है कि इन्हें आप राउंड कर दीजिए और प्रैक्टिस कीजिए। विलियम फिंच, मानशाह, जीतू बगड़वाल, मानशाह कहाँ के, भोट क्षेत्र, दरबारी कवि भरत, मानोदय काव्य, ठीक है, इस तरह से आपने जहांगीर, जहांगीर ने ज्योतिका, ज्योतिक राय की उपाधि दी थी। तो इस तरह से आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हैं। मानशाह ने शासनकाल में ओके विलियम फिंच आया था। उसके बाद मानशाह ने इनकी तुलना अजय पाल और दानवीर कर्ण से की थी। मानशाह की तुलना, सॉरी, यहाँ पे क्या था, मानशाह की जो तुलना हुई थी वो अजयपाल और दानवीर कर्ण से की जाती है। श्याम शाह उसके बाद आते हैं। जहांगीर और जहांगीर से मैत्रीपूर्ण संबंध इनके रहे, जिसका वर्णन तुलुक ए जहांगीरी में किताब में भी मिलता है। तो तुजुके, सॉरी, तो तुजुके जहांगीरी जो लिखी गई थी बुक, उसमें श्याम शाह के बारे में भी लिखा गया है और उसमें बताया गया है कि जो जहांगीर थे उनसे मैत्री संबंध इनके रहे थे। 1621 में आगरा में जहांगीर ने श्याम शाह को एक हाथी और एक घोड़ा भी भेंट किया था 1621 में। तो क्वेश्चन किस तरह से बनेगा, वो बनेगा कि जहांगीर ने किस शासक को एक हाथी और एक घोड़ा भेंट किया था, तो वो होगा आपका श्याम शाह। राजधानी में साम शाही बागान बनाया था इसने अपनी राजधानी में, और इसके दरबारी शंकर कवि और वास्तु शिरोमणि ने वास्तु शिरोमणि नामक ग्रंथ की रचना की थी। शंकर कवि का क्या है आपका वास्तु शिरोमणि। इसके शासन में श्रीनगर में सबसे बड़े मंदिर केशव राय मठ का निर्माण हुआ था। केशव राय मठ का निर्माण श्याम शाह के काल में हुआ था। महपति शाह, महपति शाह ने माधो सिंह भंडारी को दापा और तत्पश्चात बिशहर पर आक्रमण हेतु भेजा था। माधो सिंह भंडारी, इनके भी काफ़ी गाने और कहानियाँ प्रचलित हैं। तो महीपति शाह के ये क्या थे, सेनापति रहे। माधो सिंह भंडारी ने मलेथा की कूल का निर्माण किया था और इन्हें गर्वभंजक भी कहा जाता है। माधो सिंह का नाम ही क्या है, गर्वभंजक है। महपति शाह ने मुगलों की अधीनता स्वीकार नहीं की थी। महपति शाह को कवि मौलाराम और महाप्रचंड भुजदंड कहा गया है। जो मौलाराम थे उन्होंने महाप्रचंड और भुजदंड इनको कहा था। मौलाराम जो आपके चित्रकारी के लिए बहुत ज़्यादा क्या थे, बहुत प्रसिद्ध हैं, उनके बारे में अभी हम पढ़ेंगे। जो यहाँ के महान लोग हुए हैं उनके बारे में हम एक लिस्ट बनाएंगे और उसको मैं शॉर्टकट तरीके से याद करवाने की कोशिश करूँगा। तो अगला है आपका पृथ्वीपति शाह। महारानी कर्णावती पृथ्वीपति शाह की संरक्षिका थी। तो कर्णावती जिन्हें नागकटी रानी भी कहा जाता है, नक्कटी रानी, ठीक है, तो ये पृथ्वीपति शाह की क्या थी, संरक्षिका थी। 1635 में नवाजत खां ने गढ़वाल पर आक्रमण किया था और कर्णावती ने उनकी नाक काट दी थी, इसीलिए इन्हें नक्कटी रानी भी कहा जाता है। ये काफ़ी बार पूछा गया है कि कौन सी रानी ऐसी थी जिसने नक्कटी रानी कहा जाता है। कब आक्रमण किया था? 1635 में। किसने किया था? नवाजत खान ने। ठीक है, तो इस तरह से आप लोगों को इसे याद करना है और खुद भी प्रैक्टिस इसी तरह से कीजिए। जब क्वेश्चन बना रहे हो, खुद के लिए क्वेश्चंस बनाते हुए प्रैक्टिस करते हुए चलिए। जैसे आप इसके स्क्रॉल करेंगे, फ़ोन में स्क्रॉल करेंगे आप, या इसे अगर आपने प्रिंट आउट करवाया है तो उसमें आप राउंड करके पेंसिल से बार बार इसे प्रैक्टिस कर सकते हैं। रानी कर्णावती ने देहरादून में करणपुर की स्थापना की थी और रानी कर्णावती की तुलना जो है गोंडवाना की रानी दुर्गावती से की जाती है। तो गढ़वाल की दुर्गावती अगर हम कहें तो वो आपकी रानी कर्णावती है। पृथ्वीपति शाह ने सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी में दारा शिकोह के पुत्र सुलेमान शिकोह को शरण दी थी। कब दी थी? सोलह सौ अट्ठावन में। पृथ्वी पृथ्वीपति शाह, जिसकी संरक्षिका कौन थी? कर्णावती थी। दून घाटी को में पृथ्वीपुर की स्थापना उन्होंने की थी और पृथ्वीपति शाह ने राजगढ़ी को अपनी द्वितीय राजधानी बनाया था एवं अपने पुत्र दिलीप दिलीपति शाह को वहां का शासक बनाया था। उसके बाद है आपके फतेहपति शाह। फतेहपति शाह एवं गुरु गोविंद सिंह के बीच पौंटा के समीप भंगाड़ी में युद्ध हुआ था। और इसमें ये भी कहा जाता है कि ये बस बुक्स में इसमें कहा गया है कि युद्ध हुआ था, लेकिन हुआ ये था कि जो आर्मी थी वो आमने सामने आ गई थी। फतेहपति शाह के दरबार में नवरत्न थे जिनमें जटाधर, रतन कवि और मतीराम प्रमुख थे। तो जो अगर पूछा जाए कि जटाधर, रतन कवि और मतीराम किसके इसमें थे, तो वो थे आपके किसके दरबार में थे? फतेहपति शाह के दरबार में। इसने सिख गुरु राम राय को दून में गुरु द्वारा निर्माण के लिए तीन गांव दिए थे। छत्रपति शिवाजी को अपना आदर्श मानते थे। तो ध्यान रखिए कि ये छत्रपति शिवाजी को अपना आदर्श मानते थे। डबराल जी ने अजयपाल और मान शाह के बाद फतेहपति शाह को गढ़ राजवंश का तीसरा महान राजा माना है। तो आप देख सकते हैं कि अजयपाल तो थे सबसे बड़े, फिर उसके बाद आते हैं मान शाह और फिर उसके बाद फतेहपति शाह, जिनको महान माना है किसके अनुसार? डबराल जी के। पृथ्वी प्रदीप शाह प्रदीप शाह के शासन में मेधाकर शर्मा ने रामायण प्रदीप की रचना की थी। मेधाकर शर्मा, रामायण प्रदीप और कौन? प्रदीप शाह। इसके मंत्री चंद्रमणि डंगवाल ने मंगलेश्वर मंदिर की स्थापना की थी। मोलाराम द्वारा निर्मित प्रदीप शाह का चित्र उत्कृष्ट है। तो वो प्रदीप शाह का जो चित्र बनाया था वो किसने बनाया था? मोलाराम ने कहा बनाया था। प्रदीप शाह ने दून की राजधानी नवादा से धामूवाला में स्थानांतरित की थी। कहाँ से? नवादा से धामूवाला में। उसके बाद आते हैं प्रद्युमन शाह। ये थोड़ा सा इम्पोर्टेंट भी हैं, वैसे इम्पोर्टेंट सभी हैं जो फैक्ट लिखे हुए हैं वो सभी आपको याद होने चाहिए। एकमात्र पवार शासक जिसने कुमाऊं गढ़वाल दोनों पर राज किया था। इन्होंने कुमाऊं और गढ़वाल दोनों पर संयुक्त रूप से राज किया था। सत्रह सौ इक्यानवे में असफल गोर, गोरखा आक्रमण किया और सत्रह सौ नब्बे में कुमाऊं जीतने के बाद सत्रह सौ इक्यानवे में गढ़वाल में भीषण अकाल पड़ा था, जिसे इक्यावनी, यहाँ पे क्या हुआ था कि असफल एक गोरखा आक्रमण हुआ था। सत्रह सौ इक्यानवे में वो जीत नहीं पाए थे, ठीक है। उसके बाद है उन्होंने सेवनटीन नाइन्टी फाइव में गढ़वाल में भीषण अकाल पड़ा था, जिसे इक्यावनी बावनी के नाम से भी जाना जाता है। तो पूछा जाएगा कि इक्यावनी बावनी गढ़वाल में क्या था? हो सकता है कि आपको दे दिया जाता है, कर दिया जाए, जमीन नापने का साधन, या आ जाए कि अकाल, ठीक है। तो आपका ऑप्शन क्या होगा? अकाल आपका आंसर होगा। कब आया था? सेवनटीन नाइन्टी फाइव में। अगर संवत की बात की तो एटीन फिफ्टी वन फिफ्टी टू में। आठ सितंबर अट्ठारह सौ तीन में विनाशकारी भूकंप ने गढ़वाल को तहस नहस कर दिया था। तो अठारह सौ तीन में ये क्या हुआ था? भूकंप आया था। इसी मौके का लाभ उठाते हुए जो अठारह सौ चार में आक्रमण गढ़वाल में आक्रमण किया और अठारह सौ चार में गढ़वाल पर आक्रमण करने के बाद खुड़बुड़ा के युद्ध में राजा प्रद्युमन शाह वीरगति को प्राप्त हुए थे। तो यहाँ पर क्या है, आप लोगों का किसने आक्रमण किया? वो गोरखाओं ने किया, ठीक है। तो गोरखा लोगों ने इसी चीज, इन्हीं चीज़ों का फ़ायदा उठाया था। जो ये एक तो भूकंप आ गया था, उससे पहले क्या था, अकाल था, लगभग सौ साल पहले की, सॉरी सौ साल तो नहीं, लेकिन कुछ साल पहले की बात अगर आप देखेंगे, फाइव एंड फाइव तो एट ईयर्स, तो आठ साल पहले जो था, तो गढ़वाल बहुत वीक हो चुका था उस टाइम पे, ठीक है ना। ये तो हम कहानियाँ भी सुनते हैं कि आ, अपने अगल बगल की यहाँ पर काफ़ी फेमस एक मंदिर भी है ना, जो भगवती माता का मंदिर है भगवती तलिया में, तो उसके उसमें एक कहानी है कि जो मूर्तियाँ थी यहाँ पर वो यहाँ के लोगों को बता देती थी, इसलिए उन्होंने सारी मूर्तियाँ भी तोड़ी हुई हैं। तो मंदिर में अगर आप पूरे Uttarakhand में खंडित मूर्ति की बात करें, ठीक है, तो यहाँ पर जो माता की खंडित मूर्ति है वो यहीं पर पूजी जाती है। जैसा यूजुअली देखने को मिलता है कि हिंदू धर्म में खंडित मूर्तियों की पूजा नहीं की जाती है, तो यहाँ पर पूजा की जाती है उसकी। इसी मौके का लाभ उठाते हुए अठारह सौ चार में क्या हुआ, गोरखाओं ने आक्रमण कर दिया और अठारह सौ चार में उन्होंने यहाँ खुड़बुड़ा के युद्ध में राजा प्रद्युमन शाह को मार दिया था, वो वीरगति को प्राप्त हुए थे। गोरखाओं के आक्रमण के दौरान गढ़वाल की जनता ने राजा का पूरा सहयोग दिया। राजा ने अपने सभी आभूषण बेचकर सेना तैयार की, ठीक है। उस टाइम काफ़ी कोशिश की थी राजा प्रद्युमन शाह ने, लेकिन हो नहीं पाया था कुछ। गोरखा शासक की बात करें या उनके शासन की बात करें, सॉरी यहाँ पे शासन कर दीजिएगा, गोरखा शासन सत्रह सौ इक्यानवे से अट्ठारह सौ पंद्रह तक उन्होंने कुमाऊं में किया था और अट्ठारह सौ चार तक अट्ठारह पंद्रह तक गढ़वाल में किया था। अब इसके बाद क्या आ जाती है, संगोली की संधि हो जाती है, क्योंकि जो आ, सुदर्शन शाह थे उन्होंने अंग्रेज़ों को अपने लिए बुलाया था, हेल्प के लिए बुलाया था और फिर उनके साथ वो भी धोखा हुआ था। लेकिन फिर भी उन जो गोरखाओं का शासन था वो बहुत ही क्रूर शासक हुए। आ, जो आप अभी भी कहानियाँ सुनेंगे गढ़वाल में तो दिल दहलाने वाली कहानियाँ हैं गोरखा शासन की। तो संगोली की संधि उसके बाद हुई थी, अंग्रेज़ों को उन्होंने बुलाया था।
तो आपको ध्यान रखना है कि 1791 से 1815 तक कुमाऊं कुमाऊं में था, उसके बाद 1804 से 15 तक उन्होंने गढ़वाल में किया था। अब संगोली की संधि की बात करते हैं तो प्रद्युमन शाह तो वीर वीरगति को प्राप्त हो गए। अब उनके जो पुत्र थे सुदर्शन शाह, उन्होंने किसको, अंग्रेजों को क्या किया, मुक्त कराने के लिए 1814 में उन्होंने आमंत्रित किया और फिर उसके बाद में अब गोरखाओं के अधिकार में सिर्फ कुमाऊं का क्षेत्र रह गया, ठीक है, 1814 में, और गढ़वाल स्वतंत्र हो गया था। इसके बाद 27 अप्रैल 1815 को, ध्यान दीजिए यहाँ से ये क्वेश्चन आप लोगों को पूछा जाएगा, 27 अप्रैल 1815 को कर्नल गार्डनर और नेपाली गोरखा शासक बम शाह के बीच में एक संधि हुई और कुमाऊं की सत्ता अंग्रेजों को सौंप दी गई। 3 मई 1815 को गार्डनर कुमाऊं के कमिश्नर थे उस टाइम पे, ठीक है, तो सत्ता कब दे दी गई, 1815 को। इसके बाद 28 नवंबर 1815 को संगोली की संधि, ध्यान दीजिए अब इसमें एक चीज़ आती है कि लगता है कि जो संगोली है वो कहीं इधर ही होगा, लेकिन जो संधि हुई थी वो कहाँ पे हुई थी, बिहार चंपारण जिला में। ध्यान दीजिए, बिहार चंपारण जिला में संगोली हुई थी। तो संगोली की संधि क्योंकि हमें याद रहता है कि उत्तराखंड में हुई थी, ठीक है, तो मतलब उत्तराखंड से रिलेटेड है, तो हम जो यूजुअली करते हैं हम यूके ही सेलेक्ट कर लेते हैं। तो संगोली की संधि कहाँ हुई थी, बिहार चंपारण जिले में हुई थी, जिसको नेपाल सरकार नहीं मान रही थी। तो अंग्रेजों ने 1816 को नेपाल पर चढ़ाई करके गोरखाओं को वहीं जाकर परास्त कर दिया और मार्च 1816 में नेपाल सरकार ने संगोली की संधि स्वीकार कर दी। इसलिए आप लोगों को क्या करना है, 1816 इसको याद रखना है। और जो ये डेट है इनको आप 28 नवंबर, 23 अप्रैल 1815 और 1816 को ध्यान रखना है आप लोगों को। उसके बाद आते हैं सुदर्शन शाह। ब्रिटिश शासन की सहायता से 1815 में सुदर्शन शाह ने खोया हुआ साम्राज्य वापस पा लिया। 28 दिसंबर 1815 को राजधानी टिहरी बनाई, क्योंकि वो राजधानी टिहरी चले गए थे, क्योंकि श्रीनगर वाला जो इलाका था वो अंग्रेजों ने ले लिया था। चैतू और मानकू इसके दरबार में रहते थे। चैतू और मानकू याद रखना आप लोगों को, सुदर्शन शाह के दरबार में थे। सभासार नामक इन्होंने काव्य की रचना की थी। इसके बाद आते हैं भवानी शाह। देवप्रयाग में एक हिंदी संस्कृत पाठशाला का उन्होंने निर्माण करवाया था। इसके शासनकाल में 1861 में हेनरी रेम रेमजे ने अठूर के कृषकों हेतु बारह आना बीसी की भू व्यवस्था की थी। प्रताप शाह अठारह में प्रथम अंग्रेजी स्कूल की स्थापना जो हुई थी वो अठारह में हुई थी।
प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना प्रताप शाह के काल में हुई थी। खेड़, पाला, विशा नामक करों की समाप्ति इन्होंने की थी। खेड़, पाला और विशा। टिहरी के सामने ही प्रतापनगर इन्होंने बसा दिया था। प्रताप शाह थे इसलिए प्रतापनगर बसाया है। कीर्ति शाह कैंपवेल बोर्डिंग हाउस की इन्होंने स्थापना की थी। संस्कृत पाठशाला का निर्माण करवाया था। दास प्रथा पर इन्होंने प्रतिबंध लगाया था। किसानों हेतु बैंक ऑफ गढ़वाल की स्थापना भी की थी। घंटाघर का इस्तेमाल इन्होंने निर्माण इन्होंने करवाया था। कीर्ति नगर की स्थापना की थी, ठीक है। कीर्ति शाह, कीर्ति नगर, प्रताप नगर जो प्रताप शाह ने करवाई थी। यमुना पर डिबेट ब्रिज का निर्माण भी करवाया था। ब्रिटिश सरकार ने सोलह उन्नीस सौ तीन में दिल्ली दरबार में सी एस आई की उपाधि इनको दी थी। तो ये पूछा जाता है कि सी एस आई की उपाधि किसको मिली थी, तो वो थे आपके कीर्ति शाह। उसके बाद आते हैं नरेंद्र शाह। 1920 में कृषि बैंक की स्थापना इन्होंने की। उच्च शिक्षा के लिए छात्रवृत्ति निधि की स्थापना की। टिहरी में एक सार्वजनिक पुस्तकालय बनाया। नरेंद्र नगर की स्थापना की। तो देखिए कीर्ति शाह, कीर्ति नगर, तो ये बहुत ईजी हो गया याद करना। इसी समय 30 मई 1930 को रवाई कांड घटित हुआ था। ये ध्यान दीजिए कि जो नरेंद्र शाह थे इन्हीं के टाइम में नरेंद्र शाह रवाई कांड हुआ था और जो चक्रधर जुयाल थे उन्हें उत्तराखंड का जनरल डायर बोला जाता है। नरेंद्र शाह के समय ही देहरादून में टिहरी राज्य के जागरूक युवकों द्वारा 1938 को टिहरी प्रजामंडल की स्थापना भी हुई थी। 1938 में टिहरी प्रजामंडल, तो यहाँ से भी काफ़ी सारे क्वेश्चंस बनते हैं आप लोगों के। मानवेंद्र शाह अंतिम साठवें राजा मानवेंद्र शाह ने भारत में विलीनीकरण का प्रस्ताव स्वीकार किया था। ध्यान दीजिए, मानवेंद्र शाह साठवें राजा थे और भारत में विलीनीकरण का प्रस्ताव भी इन्होंने स्वीकार किया था एक अगस्त उन्नीस सौ उनचास को, 1949 को। को टिहरी गढ़वाल संयुक्त प्रांत का पचासवां जनपद बनकर भारत में विलय हो गया था। मानवेंद्र शाह अठारह सौ सत्तावन से 2004 तक आठ बार टिहरी गढ़वाल से सांसद निर्वाचित हुए थे। केंद्रीय प्रशासन की बात करें तो कुछ वर्ड्स याद करने हैं आप लोगों को। जो नेगी होते थे ना, वो होते थे जो क्षत्रिय प्रतिनिधि होते थे उनको नेगी कहा जाता था। गोलदार सुरक्षा अधिकारी राजधानी और मुख्तार ये महामंत्री होते थे। वजीर प्रशासन और अध्यक्ष, दीवान जो होते थे वो सेनापति और बख्शी होते थे प्रेषक दूत। प्रादेशिक प्रशासन, प्रादेशिक विभाग को मंडल होते थे और इनके प्रशासन के लिए रखे अधिकारी कमीण होते थे। कमीण ध्यान रखना आपको। और प्रशासनिक विभाग होते थे मंडल, और मंडल के जो रखे गए अधिकारी होते थे वो कमीण होते थे। मंडलों के सैनिक पदाधिकारी उन्हें फौजदार कहा जाता था। पट्टी की व्यवस्था के लिए सयाना नियुक्त होते थे। तो सयाना किसके लिए होते थे? पट्टी के लिए। फौजदार किसके लिए होते थे? आ, मंडलों के जो सैनिक पदाधिकारी होते थे। और कमीन क्या होते थे? प्रशासनिक होते थे, एडमिनिस्ट्रेटिव।
धार्मिक व्यवस्था वैष्णव धर्म की अधिक अनुरक्त, यद्यपि शैव धर्म भी लोकप्रिय था। कर्मकांड का पर्याप्त प्रचार यहाँ मिलता है। कुल देवी जो है वो राज राजेश्वरी देवी है और बद्रीनाथ धाम को सर्वाधिक गांव समर्पित किए गए थे। अजयपाल के काल से नाथ पंथ संप्रदाय शुरू हो गया था, क्योंकि अजयपाल ने खुद नाथ पंथ ले लिया था, उनके अनुयायी बन गए थे। भाषा तथा साहित्य की बात करें तो गढ़वाली भाषा प्रचलित थी। गढ़वाली को राजभाषा का दर्जा प्राप्त था। अभिलेख एवं ताम्रपत्र गढ़वाली और संस्कृत दोनों भाषाओं में प्राप्त होते हैं। तो ध्यान दीजिए, एक गढ़वाली और दूसरा संस्कृत। तो जो परमार वंश का था उसमें कौन सी चीज़ें थी आप लोगों की? गढ़वाली भाषा जो थी वो राजभाषा थी, आप लोगों को याद रखना है। बाकी चीज़ें मैं आपको ऊपर बता चुका हूँ। गोरखा शासन की बात करें, थोड़ा सा उसके बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर ये इम्पोर्टेंट हो जाती हैं चीज़ें। गोरखा शासन या इसको गोरख्याली भी बोला जाता है। हर्षदेव जोशी ने के आमंत्रण पर 1790 में कुमाऊं में आक्रमण किया था इन्होंने सबसे पहले। कब? 1790 में इन्होंने जीत लिया था क्या? कुमाऊं। और गढ़वाल उन्होंने कब किया था? सत्रह सौ इक्यानवे में, ध्यान दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे एटकिंसन ने इसे राज देशद्रोह माना था। किसको? हर्षदेव जोशी को। और इन्होंने इसके बाद क्या किया था देख लीजिए आप लोग, टाइमलाइन आप लोगों को पता चलेगी। जो हर्षदेव जोशी थे इन्होंने ही आमंत्रण दिया था किसको? गोरखा शासन को। और फिर इन्होंने सोचा होगा कि मुझे कोई पद मिल जाएगा बड़ा, लेकिन इनको कोई पद भी नहीं मिला था। एटकिंसन के अनुसार ये देशद्रोह का काम था। उन्होंने गढ़वाल पे 1791 में आक्रमण किया था। प्रद्युमन शाह प्लस गोरखाओं में लंगूरगढ़ की संधि हुई थी। ध्यान दीजिए, लंगूरगढ़ की संधि किसके बीच में हुई थी? प्रद्युमन शाह और गोरखाओं के बीच में। 1803 में फिर से उन्होंने आक्रमण किया था। 1804 में अमर सिंह थापा और रणजोर थापा गढ़वाल और कुमाऊं पर दोनों शासन हुआ था। तो कब हुआ था? 1804 में, आप लोगों को ध्यान रखना है, 1804 में। तो 1803 से 4 तक लड़ाइयाँ उनके बीच में चलती रहीं। कुमाऊं का अगर शासन की बात करें, हम पहले भी देख चुके हैं इसे कि सत्रह सौ इक्यानवे से 1815 तक और 1804 से 1815 तक ये गढ़वाल पे उन्होंने शासन किया था। पंवार समकालीन दीवान जो थे वो सूबेदार कहलाते थे। परगना का शासक जो था वो फौजदार था। और जो न्याय की व्यवस्था करें ना, ये जो हम प्रशासन की बात कर रहे हैं, गोरखा शासन की बात कर रहे हैं, ऊपर हमने पंवार शासन की बात की थी। तो सूबेदार फौजदार इनके काम करने वाले थे। न्याय व्यवस्था से क्वेश्चन पूछा जाता है। ये क्या करते थे कि कुछ निश्चित न्याय व्यवस्था नहीं थी इनकी, लेकिन एक दोषी निर्दोषी का निर्णय अग्नि परीक्षा से भी किया करते थे कि आग में बिठा देंगे, अगर कोई जल गया तो ठीक है। इन्हें जो अच्छा, एक क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है कि दिव्य या दीप क्या थे, ठीक है। तो न्याय व्यवस्था थी, ध्यान रखना आपको, न्याय व्यवस्था थी। दिव्य या दीप, वो बोलते थे दिव्य। तो जैसे तंदुल दिव्य वगैरह होता था उनका, तंदुल दिव्य, तो उसमें कुछ चावल क्या करते थे वो खाने के लिए दे देते थे। और अगर वो मुंह से अगर कहीं से खून निकल गया, हाँ जो चावल होते थे तो अगर मुंह से हल्का सा कहीं से खून निकल गया ज़ोर ज़ोर से चबाने पे, तो जिसके खून निकल गया उसको दोषी मान लिया जाता था। तो बड़ी अजीब इनकी जो प्रथाएं थी वो थी। लेकिन और मृत्युदंड एक साधारण सी बात थी, मतलब छोटी छोटी बातों पर ये मृत्युदंड दे देते थे। तो ये आपको याद रखना है, ये दिव्या और दीप। विश्वासघात, गौ हत्या, छुआछूत आदि के लिए मृत्युदंड मिलता था। तो देखिए, अगर किसी से विश्वासघात किया है तो गौ या गौ हत्या की है या छुआछूत आदि के लिए क्या कर देते थे, मृत्युदंड दे देते थे। अपराध करने पर पुरुष मृत्युदंड कर दिया जाता था और स्त्री की नाक काटी जाती थी। ध्यान दीजिए, पुरुष को सीधे मृत्युदंड मिलेगा और स्त्री की क्या की जाएगी, नाक काट दी जाती थी। उसके बाद आखिरी जो चीज़ें हैं आप लोगों के लिए वो हैं गोरखा प्रशासन में कारागार का दंड प्राप्त व्यक्ति राजसेवक या कैनी उसे कहा जाता था। दास प्रथा भी यहाँ पर व्याप्त थी और उस टाइम पे दो लाख लोगों को उन्होंने दास बनाया था गढ़वाल क्षेत्र के। तो ये आपका था गोरखा शासन, बड़ा ही बुरा टाइम रहा गढ़वाल के लिए। तो इसके साथ ही हमने जो परमार वंश है उसके बारे में हम पूरा देख चुके हैं, सारी चीज़ें कर चुके हैं। आप लोगों को जो चीज़ मैंने आप लोगों को बताई है कि इस तरह से आप लोग इसे प्रैक्टिस करते रहिए, आप लोगों को बहुत हेल्प मिलेगी कि अगर आप इसे राउंड करते हुए चलते हैं और इन चीज़ों को देखकर बार बार आप फोकस करेंगे, पूरा रीड मत करिए, एक बार रीड कर दिया है उसके बाद सिर्फ फैक्ट वाइज इसे तैयार करते रहिए। तो शुभकामना के साथ आज ख़त्म करते हैं इस क्लास को यहीं पर, मिलते हैं अगली क्लास में।